वैसे तो पूरे विश्व में नया वर्ष अंग्रेजी केलेंडर के अनुसार एक जन्वरी से मनाया जाता है लेकिन हिंदू मानिताओं के अनुसार हिंदू नवर्ष की शुरुवात हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र मास में होती है जो कि अंग्रेजी केलेंडर के मुत का हिंदु नवर्ष क्या नए प्रभाव लोगों के लिए लेके आ रहा है और कैसा होने वाला है इस बार का हिंदु नवर्ष देखे इस बार जो तारीक है वो है प्रदा को मनाते हैं देखिए इसका जो कनेक्शन जो है संजोग जो है वो यह है कि जब भगवान राम रावन से युद्ध करने जा रहे थे तब उन्हें माशक्ति की उपासना संजोग वश इसी दिन से चालू की थी और इनने लगातार 9 दिन तक तपस्या की थी और जब मात शक्ति प्रसंद नहीं हुई थी तब उन्हें खुद ही धनुजभां उठाके अपना स्वयम का वद्ध करने के लिए आतुर हो गए थे तब माशक्ति खुद आके उनका हाथ पकड़के उन्हें रोकी थी और यह फिर एक संजोग बना जिस दिन माशक्ति उनको रोकी थी व लिए उसे दो कारणों से राम नौमी भी कहा जाता है माशक्ति के वरदान वाला दिन जो राम नौमी के दिन दिया था उन्हें और भगवान राम का जनम भी चैत्रपक्ष की शुक्लपक्ष की नौमी के दिन ही भगवान राम का जनम भी हुआ था तो इसलिए जो तपस्या रहे शक्ति देता रहे तो यह शक्ति की उपासना भगवान राम ने नौ दिन तक की थी रावन से युद्ध ने विजय प्राक्ति के लिए यह आपको जो लेक है यह ब्रह्म पुरान में मिल जाएगा ब्रह्म पुरान में इसपष्ट दिया गया है कि क्या क्या और कैसे कैसे उनने ब्रह्म्हा जी ने किया है शृष्टी को बनाने के लिए देखिए, जो वर्ष प्रारंब होने जा रहा है वो ग्रहन हटते ही प्रारंब होने वाला है जो की अच्छा नहीं माना गया है शास्त्र अनुसार अब बात करते हैं पूरे वर्ष की फल की तो इस बार जो है वर्ष जो जाना है ये थोड़ा कठिन जाएगा क्योंकि आंसिक कालसर्प योग सतत बना रहेगा बीच बीच में चंद्रमा के कारण आंसिक काल दोश का परिहार होता रहेगा लेकिन बीच बीच में चंद्रमा ही केमा द्रुम योग बनाके उसे पीड़िद भी करते रहेंगे तो ये जो साल जाना है थोड़ा संघर्ष वाला जाएगा सुख और दुख साथ चलते हुए दिखेंगे और इस वर्ष राजा मंगल है, मंत्री शनी है तो जब दो कुर ग्रहें को दाइत्व मिल जाता है तो ये भी हो सकता है या यो कहूँगا कि ये होगा कि कुरूरता पूरवक कोई कटोर निर्न्रे भी लिये जाएं क्योंकि दोनों ही ग्रहें कटोर हैं तो इस साल ये देखने अवश्य मिलेगा कि ऐसे ऐसे निर्णा वर्ड वाइड लिये जाएंगे जो किसी ने सोचे भी ना होंगे वर्ष के अनुसार राजा और मंत्री मुर्थ होते रहते हैं हर साल बदलते हैं और कभी-कभी एक जैसे हो जाते हैं कि मतलब फिर से पुनाहदायत मंगल को मिल जाए या शनी को मिल तो क्या पहले दिन और कुछ ग्रहों की कुछ इस्तिती या कुछ ग्रह पीड़ित हो जाते हैं और इत्तफाकन सारे ग्रह आस पास ही है तो चर अचर सभी जीवों पे रभाव बुरा ही पढ़ना है इसलिए पूजा पाट करें उस दिन और विधाता से बल लें और चंद्र और भगवान सूर्देव को पूजा पाट करके बल दें इस दिन नववर्श अपना प्रारहम हो रहा है इत्तफाक से जो कि कई सदियों में बिरले ही देखने मिलते हैं कि राजा और मंत्री एक ही घर में बैठे हों तो राजा और मंत्री जो हैं मंगल और शनी कुम राशी म एक साथ हैं न्याय के देवता के घर में हैं तो इनका न्याय भी तगड़ा होगा क्योंकि खुद शनी सौग रही है और उनके राजा मंगल कहलाए जो की शनी के घर में हैं मंगल सेना पती है सेना पती का सबसे पहला करतव यह होता है अपने राजा के लिए लड़ना अब यहां तो यह खुद राजा है तो इसका सीधा सीधा तातपर यह होता है सेना पती अगर अच्छा है तो न्याय करेगा और युद्ध में लड़के जीतेगा तो निरणे जो होंगे कुर्टा पूर्वक होंगे और यहां पर रहम की गुंजाईश इनके न्याय में फिर नही शेशिमे लोग